Hello friends, welcome to my YouTube channel Mppsc Online Classes. आज से हम इस पहली वीडियो से हमारा River System of India को स्टार्ट कर रहे हैं। हमारी ज्योग्राफी रिलेटेड वीडियोस भी आ रही हैं। पहला हमारा टॉपिक है River System of India. उसमें कुछ हमारी जनरल, अ, जो हमें डेफिनेशंस पता होनी चाहिए उनसे डील करते हैं। पहले हम बात करते हैं ड्रेनेज की डेफिनेशन से। Drainage is an integral system of tributaries and a trunk stream which collect and funnel the surface water to the sea, lake or some other body of water. मतलब कि ड्रेनेज एक ऐसा सिस्टम है जिसमें एक मेन रिवर रहेगी और उसके साथ बाकी रहेंगी कौन सी उसकी ट्रिब्यूटरीज, जो कि क्या करेंगी, कलेक्ट करेगी एक जगह से वाटर और उसको फनल करेगी दूसरी जगह पर। जैसे कि हमारे यहाँ फॉर एन एग्जांपल हम नर्मदा रिवर का एग्जांपल लेते हैं। वो अमरकंटक से हमारा पानी लेती है, एक हमारी पीक है, वहाँ से जाके ये कहाँ पर हमारी अरेबियन सी में जाके ड्रेन कर देती है। तो एक तरीके से ये क्या है, ड्रेनेज सिस्टम इसको की डेफिनेशन है। हम नेक्स्ट बात करते हैं ड्रेनेज बेसिन किसको कहा जाता है। Total area that contributed water to the single drainage system is known as a drainage basin. ठीक है, मतलब वही जो पूरा टोटल एरिया, ठीक है, जो कि वाटर का कंट्रीब्यूशन करता है एक सिंगल ड्रेनेज सिस्टम में, उसको ड्रेनेज बेसिन कहते हैं। मतलब जहां पर नदी का पानी रहता है उसको ड्रेनेज बेसिन कहेंगे, है ना। ये चीज बात करी गई। अब देखते हैं रिवर जो है हमारी, ठीक है, रिवर का पैटर्न कैसे होता है, मतलब रिवर किस तरीके से फ्लो करती है, कभी स्ट्रेट जाती है, कभी टेढ़ी जाती है, हर साल या हर दस साल में अपना कोर्स चेंज कर लेती है, ठीक है। तो ये कैसे होता है उसके फैक्टर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ जियोलॉजिकल टाइम पीरियड, मतलब कि हज़ारों साल बाद हमें ऐसा पता चले कि अगर कोई नदी इस जगह से बह रही है तो वो उसका कोर्स चेंज करके दूसरी जगह से बहने लगेगी, ठीक है। तो ऐसा होता है, ठीक है। जियोलॉजिकल टाइम पीरियड उसका पैटर्न चेंज हो सकता है। नेचर ऑफ द रिवर, ठीक है, रिवर का नेचर कैसा है, है ना, उसके बेसिस पे भी डिपेंड करता है। स्ट्रक्चर ऑफ रॉक, मतलब कि किस टाइप का रॉक है, नीचे अगर पेबल्स हैं, ठीक है, छोटे छोटे रॉक्स हैं अगर, ठीक है, तो रिवर फ्लुएंटली फ्लो करती जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर बिग बोल्डर्स हैं, ठीक है, तो रिवर उनसे कूदते फूदते आगे चलती जाएगी। तो मतलब इस पे भी डिपेंड करता है रिवर किस तरीके से फ्लो करेगी। टोपोग्राफी, मतलब कि एरिया कैसा है, रिवर कहाँ से आ रही है भाई, माउंटेन से आ रही है क्या, या प्लेन्स में फ्लो कर रही है क्या, ठीक है, या पेनिनसुलर प्लेट्यूज वगैरह में फ्लो कर रही है क्या, तो उस पर भी डिपेंड करता है कि रिवर्स कैसी होगी, ठीक है। अगर कोई रिवर माउंटेन से आ रही है तो अच्छी तेज बह, तेज तरीके से बहते आती है और बहुत सारा अपना पानी लेकर आती है, और डिपेंड करता है स्लोप्स पे। स्लोप्स मतलब एक बहुत ज़्यादा मेजर चीज़ होती है रिवर के लिए। जहाँ पर रिवर को स्लोप मिलेगा वहाँ पर रिवर का पानी की मूवमेंट बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन जहाँ पर स्लोप नहीं मिलेगा वहाँ पर उसका पानी ठहरा रहेगा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये कंट्रीब्यूट करती है कि किस तरीके से जो रिवर है हमारी वो फ्लो करेगी। नेक्स्ट बात करते हैं कि देखो हमारा इंडिया है, ये हमारे इंडिया का पेनिनसुलर एरिया है, यहाँ पर हमारा बे ऑफ बंगाल है, यहाँ पर हमारी अरेबियन सी है, ठीक है। कुछ रिवर हमारे इंडिया की यहाँ ड्रेन करती हैं, कुछ रिवर हमारे इंडिया की यहाँ ड्रेन करती हैं। मेजॉरिटी ऑफ रिवर हमारी ड्रेन करती हैं बे ऑफ बंगाल में 77% और 23% ड्रेन करती हैं हमारी अरेबियन सी में। इसका रीज़न है क्योंकि हमारे इंडिया का जो स्लोप है वो कैसा है, ईस्टवर्ड है, ठीक है। इसलिए क्योंकि देखो हमें जो मेजर रिवर्स अगर हम वेस्ट साइड के देखें तो वो मिलेंगी हमें कौन सी, नर्मदा, तापी। अगर हम ईस्ट साइड की रिवर देखें तो आ जाएगी महानदी, सुबर्ण रेखा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ऐसे बहुत सारी मेजॉरिटी मेजर मेजर रिवर्स हमारी फ्लो करती है बे ऑफ बंगाल में। एक कॉन्सेप्ट और अगर हम यहाँ पर देख लेते हैं साथ में ही कि जो भी दो टाइप की रिवर हम क्लासीफाई कर सकते हैं फ्लो के बेसिस पे, एक हो जाएंगी हमारी वेस्ट फ्लोइंग रिवर जो कि अरेबियन सी में जाती हैं, और एक होंगी ईस्ट फ्लोइंग रिवर। जितनी भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर हैं ये बनाती हैं डेल्टास। चाहे आप हमारी गोदावरी कृष्णा रिवर देख लो, गोदावरी कृष्णा रिवर बहुत बड़ा डेल्टा बनाती है, है ना, मतलब इतना बड़ा डेल्टा बनाती है ये अपना कि ये, अ, ओशियन में एक नया सरफेस क्रिएट कर चुकी है लगभग 120 किलोमीटर लंबा, ठीक है। ये हो गई महानदी हो गई, ठीक है। ये सारी रिवर क्या बनाती है, डेल्टास बनाती है। क्यों? क्योंकि ये सारी रिवर कहाँ से आ रही है, ये अपना पानी लेकर आ रही है, उसके साथ सेडिमेंट्स लाके ये कहाँ पर ओशियन के फ्रंट पे लाके वहाँ पर डेल्टा क्रिएट कर रही है। लेकिन जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जैसे कि नर्मदा है, तापी नदी है, ठीक है, ये दोनों रिवर्स कैसी हैं, ये दोनों रिवर बनाती हैं एस्चुरीज। एस्चुरीज का मतलब होता है कि डेल्टा टाइप ना बनाना, ठीक है। एस्चुरीज में क्या होता है कि ये रिवर इसलिए एस्चुरी बनाती हैं क्योंकि ये फ्लो करती हैं रिफ्ट वैली में, है ना, मतलब कि ये एक बना हुआ रास्ता है, उधर से जाती हैं, इसलिए इनको ना ही ज़्यादा कोई सेडिमेंट्स मिलता है जिसके कारण ये डेल्टा नहीं बनाती, ये बनाती हैं एस्चुरीज, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट था डेल्टा और एस्चुरीज का। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैचमेंट एरिया ऑफ रिवर की।
A river drain is an specific area which is called the catchment area of the river. मतलब जिस भी स्पेसिफिक एरिया में रिवर ड्रेन करेगी उसको हम बोलेंगे catchment area of the river. जहां पर रिवर चल रही है उस एरिया को बोलेंगे catchment area of the river. ठीक है, ड्रेनेज बेसिन की जो हम बात कर चुके हैं उसकी एक और डेफिनेशन हम देख सकते हैं, a area drain by river and its tributary. ठीक है, ये कहलाता है ड्रेनेज बेसिन, है ना। अब वाटर शेड एरिया एक बहुत अच्छी चीज़ है जो कि हमें, अ, देखना चाहिए। वाटर शेड एरिया एक वो लाइन होती है, एक बाउंड्री लाइन होती है जो कि दो रिवर बेसिन को सेपरेट करती है। अब जैसे हम बोल सकते हैं वाटर शेड एरिया के दो एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेंगे। एक अम्बाला करके जगह है, ठीक है, ये एक हाइटेड जगह है, लगभग 290 मीटर हाइटेड है दिल्ली के आसपास। ये हमारे Indus River System और गंगा रिवर सिस्टम जो है उन दोनों को सेपरेट करती है। ठीक है, फिर अगर एक और एग्जांपल हम यहाँ पर देख सकते हैं कि, अ, जो हमारी नदी है कौन सी, हम नदी बात कर सकते हैं, अ, नर्मदा नदी। नर्मदा नदी एक वाटर शेड एरिया क्रिएट करती है, है ना, मतलब कि हमारे नॉर्थ और साउथ को भी डिवाइड करती है। ठीक है, तो ये होता है एक वाटर शेड एरिया कि मतलब एक कोई भी स्पेसिफिक एरिया है जो कि दो रि-, दो रिवर बेसिन को सेपरेट करे। ठीक है, इसको कहते हैं वाटर शेड एरिया। ये कुछ जनरल टर्मिनोलॉजीज थी। अब हम देखेंगे कि हम आगे चल के किस तरीके से हमारे ड्रेनेज सिस्टम को डील करेंगे और आगे चल के हम सारी रिवर्स को एक एक करके पढ़ेंगे। तो देखो, अ, हमें यहाँ पर दो मेजर डिवीजन है हमारी रिवर्स के, एक होती है हिमालयन रिवर्स और एक होती है पेनिनसुलर रिवर्स। हिमालयन रिवर्स जो कि हिमालय से ओरिजिनेटेड हो और पेनिनसुलर रिवर जो कि हमारे इंडिया के पेनिनसुला से ओरिजिनेटेड हो। तो ये अगर हम एक रफ डायग्राम बनाए हमारे इंडिया का, तो ये हमारा इंडिया हो जाता है। ठीक है, तो अगर ये हमारे इंडिया है तो इसमें जो हमारे ये नीचे का पार्ट है ये हमारा आ जाता है पेनिनसुलर प्लेट्यू रीजन। ठीक है, पेनिनसुलर हम जानते ही हैं जो उनको पेनिनसुलर क्यों कहते हैं, क्योंकि जो भी कोई भी एरिया उसके तीनों तरफ अगर कोई भी वाटर बॉडी हो उसको हम पेनिनसुलर एरिया कहते हैं। ठीक है, इसलिए हम इसको पेनिनसुलर प्लेट्यू कहते हैं। और हमारा हिमालय कहाँ पर है, हमारा हिमालय यहाँ पर है। तो जो भी हिमालय से ओरिजिनेट होने वाली रिवर है वो हिमालयन रिवर्स होती हैं। ठीक है, जैसे कि हमारी इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्र। तो हमारे इन सेक्शंस में हम इन्हीं रिवर सिस्टम को पढ़ेंगे। Indus River System जो है हमारा वो पूरा एक सिस्टम है जो कि हमारा, अ, यहाँ पर फ्लो करता है।
जो कि हमारा पूरा इस एरिया में फ्लो करता है, Indus River System. फिर अगर हम गंगा रिवर सिस्टम बात करें तो वो हमारा इस एरिया में फ्लो करता है, और ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम हमारे यहाँ से तिब्बत से होते हुए हमारे यहाँ फ्लो करता है। तो इन तीनों रिवर सिस्टम को हम अलग-अलग करके डील करेंगे। हमारी इस वीडियो में हम Indus River System को डील करेंगे। अब गंगा की बात करते हैं, ठीक है। गंगा, इंडस, ब्रह्मपुत्र, ये तीनों चीज़ों को हम एक एक करके डील करेंगे। जो हमारी हिमालयन रिवर्स हैं वो है पेरेनियल रिवर्स। पेरेनियल रिवर्स का मतलब क्या होता है? वो रिवर जिनमें साल भर पानी रहता है उनको पेरेनियल रिवर्स कहते हैं। अब हिमालयन रिवर्स का पेरेनियल रिवर्स होने का रीज़न क्या हो सकता है? क्योंकि इनमें जो ग्लेशियर्स, हिमालयाज में जो ग्लेशियर्स पाए जाते हैं, ठीक है, उनके कारण वो एक इतना बड़ा मेजर रीज़न है जिसके कारण ये रिवर्स पेरेनियल होती हैं, ठीक है ना। दूसरी बात करते हैं हम पेनिनसुलर रिवर्स की। पेनिनसुलर रिवर्स जो कि हमारे इंडिया के पेनिनसुला में फ्लो करती हैं, ठीक है। हम बात करते हैं पेनिनसुलर रिवर्स की, तो ये हो जाता है हमारा पेनिनसुलर एरिया इंडिया का, ठीक है। तो यहाँ पर हम बहुत सारी रिवर्स देखेंगे, जैसे कि ये हमारी नर्मदा रिवर होगी, हमारे सेंट्रल इंडिया की रिवर, ठीक है। उसी के पैरेलल नीचे से एक तापी रिवर देखेंगे, ठीक है। फिर हम एक ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स भी बहुत सारी देखेंगे। एक हम देखेंगे महानदी छत्तीसगढ़ उड़ीसा से, एक हम देखेंगे गोदावरी, एक देखेंगे हम कृष्णा, एक देखेंगे हम कावेरी, और ऐसी छोटी-छोटी कुछ और रिवर्स को भी देखेंगे, इनकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में देखेंगे। कुछ दो रिवर्स को और हम देखेंगे जो कि ऊपर से आती है, राजस्थान से एक आती है साबरमती, एक रिवर लूनी जो कि गुजरात में ही इनलैंड ड्रेनेज क्रिएट कर देती है। ये कुछ पेनिनसुलर रिवर्स को भी हम इसमें देखेंगे। ये रिवर्स कैसी हैं पेनिनसुलर रिवर्स? नॉन पेरेनियल, क्योंकि ये रिवर्स कहाँ से आती हैं? पेनिनसुलर प्लेट्यू से ही कहीं ना कहीं से ओरिजिनेट होती हैं, या तो कोई लेक से ओरिजिनेट होती है, ठीक है, या तो कोई भी माउंटेन से ओरिजिनेट होती है, और पेनिनसुलर माउंटेन हिमालयाज जितने बड़े ग्लेशियर्स नहीं रखते हैं, ठीक है। इसलिए ये मेजरली किस पे डिपेंडेंट रहती हैं? रेनफॉल पे डिपेंडेंट रहती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं, ये हमारा छोटा सा एक, अ, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन हो गया किस तरीके से हम हमारे रिवर सिस्टम को पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे Indus river system, then Ganga and then Brahmaputra river system को कवर करेंगे हमारे आने वाली वीडियोस में। Then फिर हम पेनिनसुलर रिवर सिस्टम को कवर करेंगे, उनमें हम बहुत सारी पेनिनसुलर रिवर्स अराउंड कुछ हम 15 टू 20 पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में डील करेंगे। पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारे Indus River System से। Indus River System को, आ, हम अच्छी तरीके से डील करेंगे।
उसके पहले हमें एक ये फिगर समझना पड़ेगा। <clears throat> ये कुछ है एक ग्राफ किस हिसाब से हमारा इंडस रिवर सिस्टम है। इंडस रिवर सिस्टम में एक सबसे इंपॉर्टेंट रिवर जो है वो है रिवर इंडस, ठीक है। तो ये जो हमारी रिवर इंडस है ये हमारी ओरिजिनेट होती है कैलाश रेंज से। कैलाश रेंज से ओरिजिनेट होने के बाद ये नॉर्थ वेस्ट फ्लो करती है, ठीक है। कैलाश रेंज कहाँ पर आती है? तो ये हमारे तिब्बत वाले एरिया में आती है, ठीक है, ये हमारे इंडिया में नहीं है। फिर ये हमारे इंडिया में एंटर करती है हमारे इंडिया के लद्दाख वाले एरिया में, और वहाँ से जाके हमारे ये पीओके में चली जाती है, ठीक है। फिर यहाँ से एक पॉइंट आता है जिसको हम कहते हैं नामचा बारवा। नामचा बारवा करके हमारी एक पीक है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर हाइट की। वहाँ से ये सिंटेक्शियल टर्न लेती है, मतलब साउथवर्ड टर्न लेती है और पाकिस्तान की एंटायर लेंथ पे साउथवर्ड फ्लो करके अरेबियन सी में जाके ड्रेन करती है। ये एक छोटा सा मतलब एक कोर्स है कि इंडस रिवर का कोर्स है, ठीक है, इसके बारे में देखेंगे। अभी हम इंडस रिवर को और अच्छे से पढ़ेंगे। ये थी हमारी इंडस रिवर का पूरा चैनल। अब इंडस के साथ साथ इसकी कुछ पांच ट्रिब्यूट, मतलब बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं इसकी। कुछ राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, और कुछ ट्रिब्यूटरीज इसकी left bank. Left bank tributaries की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं, ठीक है, जो कि आगे चल के इससे ही पूरी मिलती हैं एक एक करके और एक नई रिवर बनाती है जिसको कहते हैं रिवर पंचनाड। ये जो दिख रही है हमें, ये इनकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। इनकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की अगर हम बात करते हैं तो पहली आ जाती है रिवर झेलम, दूसरी आती है चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। ये पांच इनके लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं जिनके बारे में मेजरली पढ़ना है, ठीक है। इनको अभी हम एक एक करके डील करेंगे। फिर हमें इधर पर एक बात करनी है इनकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो एक इनकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जांस्कर, ठीक है, जो कि जांस्कर रेंज से आती है, नुब्रा, श्योक, गिलगिट, हुंजा, हुनास, ठीक है, ऐसे करके, और एक सूरू। सूरू, नुब्रा, श्योक और जांस्कर हमारे इंडिया में है। और ये जो हमारी गिलगिट, हुंजा, हुनास है, ये पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला जो एरिया है, यहाँ वाले एरिया की रिवर्स हैं, ठीक है। अब इन रिवर्स का हम देखते हैं कहाँ से कैसे क्या कनेक्ट होती हैं, ठीक है। हमारे नेक्स्ट पेज में देखते हैं उसको हम अच्छे से। यहाँ पर हम समझते हैं थोड़ा सा कि कैसा हमारा इंडस रिवर है और उसके ट्रिब्यूटरी से उसका कनेक्शन है। हमारी इंडस रिवर का ये एक रफ चैनल है, ये इस तरीके से ये हमारी इंडस रिवर फ्लो करती है। ये कैलाश रेंज से स्टार्ट होती है, ठीक है, ठीक है।
और यहाँ से ये इंडिया में एंटर कर जाती है और यहाँ नामचा बारवा है। यहाँ से साउथवर्ड टर्न लेके ये पाकिस्तान में फ्लो करके अरेबियन सी में ड्रेन कर जाती है, ठीक है। इसमें यहाँ से एक जांस्कर रिवर इससे मिलती है, ऊपर से नुब्रा और श्योक रिवर मिलती है। कहाँ पर? इंडिया में, है ना। इंडिया में भी कहाँ? लद्दाख वाले एरिया में। फिर अगर हम आगे बात करें तो ये आ जाता है हमारा पीओके, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला एरिया। यहाँ पर गिलगिट, हुंजा एंड हुनास करके इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं। ये थी इनकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में। अगर इनकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें तो जो हमने हमारी प्रीवियस फोटो देखी थी उससे ही हम इसको समझ सकते हैं। ये हो जाती है उनके right bank tributary, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas and Sutlej, जो कि एक एक करके एक दूसरे से मिलती हैं और जाके मिल जाती हैं अरेबियन सी तक जाके ड्रेन करती हैं और आखिरी में जाके मिठानकोट में मिलती हैं किससे? इंडस रिवर से। फिर वहाँ से इसका नाम चेंज होकर पंचनाड रिवर हो जाता है और ड्रेन कर जाती है अरेबियन सी में, ठीक है। तो ये कुछ था इसके बारे में। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इस टेबल के थ्रू इन रिवर्स के बारे में, ठीक है। तो पहली हम बात कर रहे हैं इंडस के बारे में। तो इंडस के बारे में बात करें तो इंडस का चैनल यहाँ पर बना लेते हैं हम। ये है हमारा एक रफ सा इंडस का चैनल, ठीक है। इंडस रिवर जो है वो कैलाश रेंज से यहाँ पर ओरिजिनेट होती है, ठीक है। कैलाश रेंज है हमारी कहाँ पर? तिब्बत में। इस रिवर को और किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, इसको सिंधु के नाम से जाना जाता है। हमने हड़प्पन सिविलाइजेशन में भी इस रिवर का नाम जो सुना है सिंधु के नाम से सुना हुआ है। इसको गर जांगबो बोलते हैं तिब्बत में, ठीक है। गर जांगबो इसका एक और नाम है। इसकी एंटायर लेंथ की बात करें तो इस पूरी रिवर की एंटायर लेंथ है 3180 किलोमीटर, ठीक है। फिर आगे हम बात करें कि इस रिवर को मतलब इंडिया में कितनी फ्लो करती है, तो लगभग ये रिवर 1050 किलोमीटर इंडिया में फ्लो करती है। और इंडिया में कहाँ पर? मेजरली ये लद्दाख में फ्लो करती है, ठीक है। ये वाला जो इसका एरिया है, ये लद्दाख वाला, ये इंडिया में फ्लो करती है, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें तो ये ये रिवर किसी भी रिवर से कॉन्फ्लुएंस नहीं करती है, इसमें सारी रिवर्स आके इसकी ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं। और ये आखिरी में प-, पाकिस्तान वाले एरिया से, साउथ ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान वाले एरिया से अरेबियन सी में जाके ड्रेन कर जाती है, ठीक है। इस रिवर की अगर हम ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो ट्रिब्यूटरीज की बात हम कर चुके हैं, जो कि हमने प्रीवियस, अ, कुछ देर पहले ही बात करी, ठीक है। इस रिवर पे कुछ मेजर प्रोजेक्ट्स नहीं है, पर इस रिवर से रिलेटेड एक ट्रीटी है जिसके बारे में हमें समझना है, वो है इंडस वाटर ट्रीटी।
वो इसके बारे में है। ये इंडस वाटर ट्रीटी है 1960 की, ठीक है। इसके बारे में अगर हमको समझना है तो देखो, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट चलता है इंडस रिवर रिलेटेड कि इसका पानी कौन यूज़ करेगा, ठीक है। तो देखिए, इंडस रिवर मतलब उसको मिला के उसकी जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है, जो कि पांच कुछ लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी रिवर्स हैं, ठीक है। तो इसको मिला के मतलब इंडस को मिला के कुछ छः रिवर्स हैं जो कि इंडिया पाकिस्तान दोनों में फ्लो करती हैं। तो इनसे रिलेटेड, इन छः river related Indus water treaty हुई है। वो ट्रीटी क्या कहती है? वो ट्रीटी 80 और 20% का बेसिस बना के बात करती है। मतलब कि कि जो शुरू की तीन रिवर हैं, मतलब कि इंडस, झेलम एंड चेनाब, इन तीनों रिवर का 80% पानी यूज़ करेगा कौन? पाकिस्तान। और रावी, ब्यास और सतलज का 80% पानी कौन यूज़ करेगा? इंडिया। ये दो बात इस ट्रीटी से बोल दी गई है, ठीक है। तो इसको कहते हैं इंडस इंडस वाटर ट्रीटी, जो कि 1960 में बनाई गई थी, related to the water dispute. फिर उसके बाद हम इनकी एक एक करके जो इनकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं उनके बारे में देखेंगे, उनका एक चैनल देखेंगे। पहले हम बात करते हैं इनकी जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है झेलम। झेलम का चैनल देखते हैं। झेलम का चैनल बिल्कुल छोटा सा है। झेलम जो रिवर है ये वाली, ये स्टार्ट होती है वेरीनाग स्प्रिंग से, कहाँ पर? पीर पंजाल रेंज में, ठीक है। जो हमारी पीर पंजाल रेंज है उधर पे वेरीनाग स्प्रिंग से ये ओरिजिनेट होती है, ठीक है। ये कहाँ पर? जम्मू एंड कश्मीर में। वहाँ से ओरिजिनेट करके नॉर्थ में फ्लो करती है। जो हमने देखो, जो हमने बात करते हैं कश्मीर में जो ग्रेट वोलार लेक है, वोलार लेक झेलम रिवर पर ही सिचुएटेड है, ठीक है। फिर ये रिवर आगे चल के फ्लो करती है, आगे फ्लो करती है तो थोड़ी देर तक लगभग 80 किलोमीटर हम बोल सकते हैं, सॉरी एक लगभग 170 किलोमीटर हम बोल सकते हैं, ये किसकी? पाकिस्तान और जम्मू एंड कश्मीर की बॉर्डर पे फ्लो करती है, ठीक है। और ऐसे ही फ्लो करते करते ये आगे जाती है और आगे जाके किस रिवर से मिल जाती है? यहाँ पर चेनाब रिवर से मिल जाती है। कहाँ पर? कॉन्फ्लुएंस पॉइंट है त्रिमू करके, उसका कहाँ से मिलती, किससे मिलती है? चेनाब रिवर से मिल जाती है, ठीक है। इस रिवर की टोटल लेंथ है 725 किलोमीटर, है ना। ये थी हमारी झेलम रिवर। इसके हम कुछ ट्रिब्यूटरीज के नाम हमें याद रखने हैं फैक्चुअली, किशन गंगा, नीलम एंड पूंछ। और इसके कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो कि याद रखने हैं। किशन गंगा प्रोजेक्ट किशन गंगा रिवर पे, मंगला प्रोजेक्ट जो कि आ जाता है पाकिस्तान में, ठीक है, और एक आ जाता है उरी प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ये बात थी हमारी किसी झेलम रिवर के बारे में। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम चेनाब रिवर के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है। चेनाब रिवर जो है हमारी कुछ इस तरीके से फ्लो करती है और जाके ये मिलती है हमारी चेनाब रिवर किससे, सतलज रिवर जो ऐसी आ रही रहती है। अब हम चेनाब रिवर की बात करें तो ये कैसे ओरिजिन होती है, ठीक है। तो इसका ओरिजिन होता है डंडी करके एक जगह, मतलब कि ये रिवर हिमाचल प्रदेश में ओरिजिन होती है। दो रिवर हैं, एक रिवर है चंद्र और एक रिवर है भागा, ठीक है। भागा रिवर बारालाचा पास से आती है और चंद्र रिवर आती है हमारी कौन सी, जोजिला पास से। दोनों रिवर आके मंडी करके एक जगह है हिमाचल प्रदेश में, एक दूसरे से मिलती है और एक नदी बनाती है जिसका नाम क्या है, चेनाब। चेनाब का इसलिए दूसरा नाम है चंद्रभागा, क्योंकि दोनों नदी से मिलके बनती है। और इसका पुराना संस्कृत नेम है क्या, अशिकनी। तो चेनाब रिवर है ये लगभग सतलज के बाद सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी कहलाती है चेनाब। 960 किलोमीटर लंबी ये नदी है, ठीक है। ये दिख रही है हमें चेनाब नदी। ये जो चेनाब नदी है ये यहाँ हिमाचल प्रदेश से फ्लो करके जम्मू कश्मीर में थोड़ी देर एंटर करती है और फिर उसके बाद ये पाकिस्तान में चली जाती है, ठीक है। पाकिस्तान में चली जाती है ये इसके बाद आगे जाके, और इस पर एक इम्पॉर्टेंट शहर आता है लाहौर। इस रिवर में आगे चल के ये जाके किससे मिल जाती है, ये जाके मिल जाती है सतलज रिवर से, ठीक है। सतलज रिवर से ये जाके कहाँ पर मिलेगी, ये मिलेगी उच्च शरीफ पाकिस्तान में, ठीक है। ये उसका कॉन्फ्लुएंस पॉइंट है। फिर उसके बाद बात करते हैं चेनाब की ट्रिब्यूटरीज कौन सी हैं। तो ये जो दो हमारी रिवर दिख रही हैं, रावी और चेनाब, रावी और झेलम, ये दोनों जाके चेनाब रिवर से मिल जाती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो क्या है, सलाल, दुलहस्ती, बागलीहार एंड पकालडुल। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारी रावी रिवर की। रावी रिवर भी हमारी हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होती है। हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होके ये चली जाती है पाकिस्तान में। हिमाचल प्रदेश में ये कुल्लू हिल्स से ओरिजिनेट होती है रावी रिवर। इसका एक और नाम है इरावती भी कहा जाता है इसको, ठीक है। और पुरुषनी के नाम से भी ये जानी जाती है।
ठीक है, रावी रिवर की टोटल लेंथ है 725 किलोमीटर। ये आगे जाके किस रिवर से मिलती है? तो जो अभी हमने चेनाब रिवर पढ़ी है उससे मिल जाती है। मतलब अगर ये चेनाब रिवर जा रही है तो इसमें मिलेगी ये रावी रिवर, और जो झेलम रिवर है वो ऊपर से ऐसे, अ, चेनाब रिवर में मिलेगी। ठीक है, तो मतलब रावी और दोनों रिवर किस में मिल जाती हैं? चेनाब में जाके मिलती हैं, और यही चेनाब रिवर आगे जाके सतलज में मिल जाती है। तो इस तरीके से ये कुछ हमारा Indus River System है। तो अगर हम पहले बात करें, एक बार चैनल बना लेते हैं रावी रिवर का फिर से। ये है हिमाचल प्रदेश में कुल्लू हिल से ओरिजिनेट होके थोड़ी देर जम्मू, थोड़ी देर ये पंजाब में फ्लो करती है। पंजाब में कहाँ? पंजाब में पठानकोट वाले एरिया से होते हुए कुछ 80 किलोमीटर तक पंजाब और पाकिस्तान की बॉर्डर में फ्लो करते हुए फिर ये आगे चल के चली जाती है कहाँ? पाकिस्तान में। इस रिवर की बात करें तो ये कहाँ जाके पाकिस्तान में मिलती है? चेनाब रिवर से ये मिलती है रंगपुर में, चेनाब रिवर से। इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं सियोल, सियावा एंड उज। ठीक है, फिर हम बात करें इस रिवर में प्रोजेक्ट्स हैं तो एक है इसका प्रोजेक्ट रंजीत सागर डैम, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। फिर एक रिवर आती है ब्यास। एक फैक्चुअल डाटा इसके लिए याद रखना है, it is the smallest tributary, smallest right bank tributary, sorry smallest right bank tributary किसकी है ये? हमारी इंडस रिवर की, है ना। ब्यास रिवर की बात करें तो 480 किलोमीटर की है। एंशिएंट संस्कृत नेम है इसका विपासा। ठीक है, और ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ब्यास कुंड। और ब्यास कुंड कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। जो भी हमारी तीनों नदियां हैं, चेनाब, रावी और ब्यास, ये तीनों हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होती हैं। हिमाचल प्रदेश से ओरिजिनेट होके जाती है पंजाब में, और पंजाब में ही सतलज रिवर से मिल जाती है। कहाँ पर मिलती है सतलज रिवर से? पंजाब में ही, हरी के पंजाब में ही। ठीक है, इस रिवर की बात करें तो इस रिवर की कुछ ट्रिब्यूटरी रिवर्स हैं, पार्वती, बेन, बंगाना और उहल। और इस पे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, पोंग, पंडो और मंडी। नेक्स्ट हमारी रिवर आ जाती है सतलज, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है किसकी? इंडस रिवर की। ये कुछ हमारी सतलज रिवर का अगर हमने चैनल बनाया तो ये हमारी सतलज रिवर का चैनल है। सतलज रिवर मानसरोवर लेक से ओरिजिनेट होती है, जो कि कैलाश रेंज के नीचे साइड पर पड़ता है तिब्बत में। इसको सताद्रु सतुदरी बोला जाता है, संस्कृत नेम है इसका। और लैंक्वेन जांगबो इसको कहाँ बोला जाता है? तिब्बत में।
ठीक है, ये कुछ इसका ऐसा चैनल है। ये मानसरोवर से ओरिजिनेट हुई है। मानसरोवर से ओरिजिनेट होने के बाद ये हिमाचल प्रदेश में एंटर करती है। पंजाब इंडिया से फ्लो करते हुए ये पाकिस्तान में चली जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से इसका ये स्टेट वाइज चैनल है। और इसकी अगर पूरी टोटल लेंथ अगर हम बताएँ तो ये है लगभग 1450 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ। ठीक है, और अगर हम बात करें इंडिया में लगभग ये हज़ार किलोमीटर के लिए फ्लो करती है। ठीक है, ये आगे चल के यहाँ पर मिल जाती है हमारी इंडस रिवर से, और कहाँ पर मिलती है? ये मिलती है मिठानकोट करके एक जगह इंडस रिवर से मिलती है। और इसके बाद इंडस रिवर और ये मिलने के बाद एक नई रिवर के नाम से जाने जाते हैं जिसको कहते हैं पंचनाड। पंचनाड मतलब पांच नदियों का कॉन्फ्लुएंस, मतलब ये सारी जो पांच नदियां हैं ये इंडस में जब मिल जाती है तो पंचनाड नदी बन जाती है। अभी हम यहाँ पर एक बात करते हैं कि इसकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में, ठीक है, क्योंकि सतलज की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं, है ना, उसको देख लेते हैं। एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है सतलज की, वो कौन सी है? ब्यास, जो कि अभी हमने पढ़ी। ये ब्यास आके इसको मिल जाती है हरी के पंजाब में, ठीक है। और सतलज में आगे चल के एक रिवर मिलती है जिसको कहते हैं हम चेनाब, ठीक है। ये चेनाब हो जाती है, ये हमारी ब्यास हो जाती है। चेनाब सतलज में जाके कहाँ पर मिलती है? उच्च शरीफ में मिलती है, ठीक है। और जो चेनाब नदी थी उसमें कौन सी दो नदी मिल चुकी थी? एक मिल चुकी थी रावी, है ना, और एक पहले से मिल चुकी थी झेलम। तो इस तरीके से चैनल है। तो आ, एंड तक जाते जाते सतलज नदी में बाकी ये जो चारों नदियां हैं ये मिल जाती हैं, और सतलज जाके आगे मिल जाती है मिठानकोट में, किसमें? ये जाके मिल जाती है हमारी इंडस रिवर में। अब सतलज रिवर के <clears throat> ट्रिब्यूटरीज है ब्यास, बास्पा एंड स्पीति। और बात करें प्रोजेक्ट्स की तो भाखड़ा नांगल डैम, जो कि हमारा हाईएस्ट डैम माना जाता है, ज्योग्राफिकल फील्ड हाईएस्ट डैम माना जाता है, हिमाचल प्रदेश में है, इसी रिवर पर। इंदिरा कैनाल, सरहिंद कैनाल और कोल डैम आ जाते हैं इस पर। ये जो हमारी टेबल है हमारी इंडस रिवर सिस्टम के बारे बारे में, इस टेबल को मैं हमारी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उधर पे मैं ये डाल दूंगा, तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। अब हम एक बार इसके पूरे चैनल को एक शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं हमारी इस फोटो के हिसाब से। हमारी जो इंडस रिवर है, ठीक है, ये जो हमारी इंडस रिवर है, ये हमारी इंडस रिवर स्टार्ट कहाँ से होती है? कैलाश रेंज से स्टार्ट होती है, ठीक है, है ना। कैलाश रेंज से स्टार्ट होने के बाद ये फ्लो करती है कैसे, ये नॉर्थ वेस्ट फ्लो करती है लद्दाख वाले एरिया से होते हुए ये चली जाती है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और फिर नामचा बारवा से मुड़ के ये साउथ साइड में फ्लो करती है एंटायर लेंथ ऑफ पाकिस्तान में, ठीक है, और जाके अरेबियन सी में ड्रेन कर जाती है एज दी पंचनाड रिवर। इसकी कुछ, अ, राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज थी जिनके बारे में हमने बात कर चुकी है, ज़ांस्कर, नुब्रा, हुंजा, हुनास, ये सब। और इसकी कुछ जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि पांच हैं, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास एंड सतलज, ठीक है। फिर इनके बारे में बात करते हैं कि पहले झेलम नदी मिलती है और रावी नदी मिलती है चेनाब से, ठीक है, चेनाब नदी से यहाँ पर मिल चुकी हैं दोनों नदियाँ, है ना। और फिर चेनाब नदी आगे चल के किससे मिलती है, सतलज से, और पहले से ही सतलज में मिल जाती है ब्यास रिवर, और फिर सतलज रिवर आगे चल के मिठानकोट में मिल जाती है किससे, इंडस रिवर से, और आगे चल के ये पंचनाड नदी के नाम से जाने जाते हैं। ये था हमारा Indus river system. Indus river system को समझने के बाद हमें कुछ एक कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा जिसको हम कहते हैं दोआब, ठीक है। उसके बारे में हम बात करते हैं क्या होता है दोआब। दोआब इन इंडस बेसिन पढ़ते हैं अब हम। दोआब कुछ नहीं, एक पर्शियन वर्ड है, वर्ड है जिसको हम कहते हैं tract of land lying between two converging और कॉन्फ्लुएंसिंग रिवर्स। मतलब कि जैसे कि ये एक नदी आ रही है और एक ये नदी जा रही है, ठीक है, मतलब दोनों के बीच का ये वाला जो एरिया है ना, इसको हम दोआब एरिया कहते हैं। दोआब एरिया कैसा होता है, बहुत ज़्यादा फर्टाइल एरिया होता है, क्योंकि ये दोनों रिवर्स हैं, दोनों का पानी का सोर्स है और यहाँ पर इनका फर्टाइल सॉइल मिल जाता है हमें, एलुवियल सॉइल मिल जाता है, जिसको जो कि एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, तो ये कहलाता है दोआब। अब ऐसे ही दोआब हमारे कुछ पांच टाइप के दोआब हमें यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। ये कुछ पांच टाइप के दोआब हैं, सिंध सागर दोआब, जेच दोआब, रेचा दोआब, बारी एंड बिस्त दोआब। इनको हम फोटो के हिसाब से समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये जो हमारी इंडस रिवर है और ये जो हमारी झेलम रिवर है, इनके बीच का ये वाला जो एरिया है इसको हम कहते हैं जेच दोआब, ठीक है, सॉरी इसको हम कहते हैं कौन सा, सिंध सागर दोआब, है ना। और जो हमारे ये झेलम और ये हमारी जो रावी रिवर है, ठीक है, उसके बीच वाला ये वाले एरिया को कहते हैं हम जेच दोआब, है ना। दोनों के नाम से ही है, जे फॉर झेलम और सी एच फॉर चेनाब। फिर ये जो हमारी रावी रिवर है और ये ये हमारी एक और रिवर आ जाती है, चेनाब रिवर, इन दोनों के बीच का ये जो एरिया है इसको कहते हैं रेचा दोआब। रे फॉर हमारी रावी और चा मतलब चेनाब, है ना। और इसी तरीके से यहाँ पर ये जो रावी रिवर है और ये सत ब्यास रिवर है, इनके बीच का भी एक एरिया है, है ना। इसको हम क्या कहते हैं, बारी दोआब, बा फॉर ब्यास और रा फॉर रावी। और इसी तरीके से ब्यास रिवर और सतलज रिवर के बीच वाले एरिया में भी एक दोआब बनता है जिसको हम कहते हैं बिश्त दोआब, ठीक है। तो ये कुछ हमारे दोआब हो जाते हैं जो कि दोनों नदियों के कॉन्फ्लुएंस वाले एरिया के बीच में आ जाते हैं। ये यहाँ पर हमें मिल जाएंगे दोआब। सिंध सागर दोआब इंडस और झेलम के बीच में, जेच दोआब झेलम और रावी के बीच में, रेचा दोआब चेनाब और रावी के बीच में, ठीक है। बारी दोआब आ जाता है हमारा रावी और ब्यास के बीच में, और बिश्त दोआब आ जाता है हमारा ब्यास और सतलज के बीच में। ये था हमारा इंडस वाटर सिस्टम। आपको अगर ये इंडस वाटर सिस्टम समझ में आया हो तो लाइक करिएगा। अगर कोई भी क्वेरीज हो या कोई भी करेक्शन हो तो आप comment box में हमें बता सकते हैं। Subscribe करिए और भी वीडियोस के लिए। ये हमारे River System of India को हमने स्टार्ट किया है, ये एक हमारी सीरीज़ है जो कि हमारे channel Mppsc Online Classes में आती रहेगी। फर्दर अपडेट्स के लिए आप प्लीज़ Subscribe कीजिए। Thank you.